नौईडा इस्थित मारवा स्टूडियो में पंद्रहवा ग्लोबल फिल्म फेस्टिवल का आयो जन किया गया जिसमें सिनेमा द्वारा, प्यार, शांती और एकदा का संदेश भी दिया गया भारती संस्कृती के अनुसार दीप्रजुलन और गड़ेश वन्दना के साथ कारिकरम की शुरुवात की गई वही कारिकरम में मीडिया, टीवी और फिल्म जगत से जुड़े देश-विदेश से अधिती गड़ ने अपनी उपस्तिती तर्च कराई इस कारिकरम में विवेक अगनिहोत्री की चर्चित फिल्म कश्मीर फाइल्स का भी ट्रेलर दिखाया गया जिस स्टूडेंट्स और सभी गैस्ट बहुत उसाहित हुए इसके साथ ही जल्दीर रिलीस होने वाली रेड मुवी का भी ट्रेलर दिखाया गया इस कारक्रम में महात्मा गांधी को ट्रिब्यूट देने के लिए महात्मा गांधी फोरम पोस्टर भी रिलीस किया गया इस कारक्रम के दूसरे हॉल में जिसमें फिल्म में from मुरक को अली जाओअ की स्क्रेनिंग भी की गई इस कारिक्रम में डिरेक्टर विवेक अगनिहोतरी, राजीव चोधरी, मुकेश त्यागी, कंचन भूर, M.P. राजसभा, Dr. अमर पतनायक, अम्बेस्टर अफ टेनेशिया, Her Excellence Hayat Talby, His, Excellence Dr. Godfrey Meizoni, Ambassador of Jimbombay, Mohamed Maliki, Ambassador of Morocco, Amisal Faisal, CDA, High Commissioner of Malaysia, Bukharizya Mehdi, Dutawas Morakko, Sazid Hizri, Counselor Dutawas Morakko, Neha, CEO OTT Channel, Dr. P.K. राजबूत मौचुद रहे वही कारिक्रम में उपस्थित सभी अधिती कड़ को पुस्तक भीट कर उनका स्वागत भी किया गया बतादे कि ICMEI के संस्थापक Dr. संधी पारवा ने कारिक्रम में उपस्थित सभी लोगों का शुक्रिया भी आदा किया और कहा कि बहुत खुशी की बात है कि फिल्म में फेस्टिवल समय के साथ लोग प्रिय हो रहा है तीन दिन में बहुत कुछ खास होने वाला है इस फेस्टिवल में सरसटा नेशन्स भाग ले रहे है इसके साथ इस कारिक्रम को Most Vibrant Festival of the World भी कहा गया संधी पारवा ने कहा कि इस फेस्टिवल की द्वारा सिनिमा द्वारा प्यार, शौन्ती और एकता का संदेश लोगों में जगाना है इस कारिक्रम में डॉक्टर विवेक अगनी होतरी ने बताया कि कैसे उन्होंने अपनी चर्चित फिल में कश्मीर फाइल्स का कितनी कठिनाईयों से निर्मार किया और सफल था पाई बतादे कि इस कारिक्रम में हिंदी सिनिमा संबान समरों 2022 अवार्ड सेरिमेनी भी की गई जिसमें कलाकारों को अवार्ड देखकर संबानित भी किया गया वहें विवेक अगनी होतरी को कश्मीर फाइल्स के लिए सर्वस्रेश्ट नर्देश्यक की उपाथी से भी सम्मानित किया गया इस कारिक्रम में हिंदी सिनिमा रतनिकी उपाधी से टीपी अगरवाल को सम्मानित किया गया वही मुकेश त्यागी को सम्मानित किया गया, है तल्वी को भी हिंदी सिनेमा समर्थक उपाथी से सम्मानित किया गया, अमिजल फाजली को हिंदी सिनेमा समर्थक की उपाथी से सम्मानित किया गया, बतादे कि आर्ट गैलरी में पेंटिंग एक्जबीशन का अद्खाटन सं संदीप मार्वा अठितियों द्वारा किया गया इस उस बड़ी करिंदाbirds मोमिन्ट्स देकर समानित किया गया वही कारिक्रम के अन्धि में उपस्तित सभी अठिती решил संदीप मारवा और स्टूज्म्द को अशोक त्यागीद्वारा धन्यबाद जैपन किया गया । तूर थिस रिखेवल ने बड्तेशनाय पराइब एक होंज दूड़तेव में परहां पूरते हैं। अशुम्तोओ कर दादे हुं और दूर्पराइब होंगा करता है। प्ष़िस क्या है वे साथी में तेश कर दिन संदित अर्वा सूंध रूप को इस बाद़ा में प्राइब की प्राइब का उनर्भी कि प्राइब न क्वेम नहींट आप्राइब को जित दिन अर्वां प्राइब बिज घा कर दिन. अब परन्वियर ग्लोब फिल्म यॉश्म फेस्टिवल फेस्टिवल पानु ग्लोबल फिल्म फेस्टिवल है स्बीन वहां की टुक्रांट तो कर रहे हूं कर दो सब्सक्राइब कर रहा हैं आज जो क्यूंत58-簡 différent अनुक्त ? जो बात करते ने वाले से उनको सम्थ पॉजितितिविटी ज्या अंको घ्राट होगा or I always wish a great success and coming to the Marwa Studio and also talking about the 15th Global Film Festival which is going to be again a very hit film festival in the coming time as well. Thank you so much. Yeah, actually I'm delighted to be here. It's not the first time for me. It's a tradition now between Mr. Sandeep Marwa and the Tunisian Embassy really to organize many initiatives together. It's a wonderful really and auspicious opportunity to bring people together and to connect together from different backgrounds, from different cultures. It's really something wonderful. Thank you so much. I have to leave. It's a very good thing. It's a lot of everyone. I wish them all the best. And you have a new film called Vaccine. So what do you think about it? The Vaccine War has made the fastest and safest vaccine in the world's world and safest vaccine. I wish it for a long time. It's a lot of people. I wish it was a long time. The last time I wish I could help others, I wish I could help others. I wish I could help them to help them. I wish I could help them to help them. प्रवाफ शाली फिल्म फंक्षन है जो जिसमें तमाम फिल्में 15 मिलकों की फिल्में 15-18 मिलकों की फिल्में और तमाम भाशाओं में यह आई है मैं समझतों संदीब बारवाजी के जो इस्ट्यूट है और इसकी मैं बहुत तारीफ रसकता हूँ उसमें वीवेक अंग्मियोत से बहुत बिगज हैं तमाम लोगों ने शिर्कत करी है और मैं भी हूँ मुझे भी मौका मिला मैं समझतों इस वेरी इंप्रेसिव फिल्म फंक्षन और इस फिल्म फेस्टिवल आई थिक वी हमारे नॉड़ा के अंदर फिल्म सिटी आ रही है योगी जी आदिते नादिया यहां पर एक बहुत बड़ी फिल्म सिटी ला रहे हैं और उत्रप्रदेश के कालाकारों तो धूम मचा रखिए बॉलीवोड में क्या पूरे देश में हमिता बच्छन को ले लीजिए तमाम ऐसे हैं तो मैं समस्तों उत्रप्रदेश को फिश्टू में टूए वेरी अच्छे बड़头 बयोगाय रखिए प्जाप पंवानगों मिलगाय तमाम आफ कि अच्छी पूच्छी है कि हम लोग ने आज पंदर्वें ग्लोब फिल्म फेस्टिवल का एक भव आजन करके उसकी शुरुआत की है देश पर और दुनिया भर में फिर से एक बार टंका बजा है लव पीस एंड यूनिटी थ्रू आट इन कल्चा और जिस संदेश को लेकर हम लोगों ने 16 साल पहले ये योजना तयार की थी वो आज पूरी होती नजर आ रही है देश पर और दुनिया भ होगा के मलेशिया से और मरोको से और तुनियसिया से तीन देशों के लोग इस वक्त यहां मौझूद थे स्लोविनिया से वहां की चर्चित एक्टरस इस वक्त यहां पहुँच चुकी हैं और भारे सरकार को रुपेसेंट करने के लिए राज्य सभा के मेंबर इंदोस्तान की फिल्म इंडस्री को रिप्रेजन करने के लिए टीपी अगरवाल जो कि फिल्म फेडरेशन ओफ इंडिया के अध्यक्षपी हैं और पूरी फिल्म फेटरिटी की डिरेक्टर्शिप को यहां रिप्रेजन करने के लिए विवेक अगनी होतरी और अशोक तिय और इसी तरीके से acting fidelity को represent करने के लिए बहुत सारी इस वक्त यहां पर एक्टर मौजूद हैं जिनके साथ भी आपका अच्छा बारतादाब होगा बहुत एक्साइड़ हैं यहां पर इतनी अच्छी अच्छी है इतना प्रेम पूर्वक बादवरन है इतना इंडिया यांग इंडिया देखने को मिल रहा है Marwa Studio is amazing and the crowd here is beautiful people have so much positivity लोगों के इंदर इतनी प्रेम भावना है and it's a beautiful atmosphere here अप्ते मौट अफिटिवेशन इया अब के सामने आप लेख लीजिये Enjoy the Art Basically exhibition- इतनी इतनी प्रेम भावना है तो इतनी प्रेम भावना है or it's a beautiful atmosphere. I am doing I'm working on 100 portraits of people of the world dunya के 100 लोगों की तस्वीरे जाहे वो कि इस भी उपित्व मादूबाला, जीनतमान, नर्गेस, मेरलन मॉंडरो, बिली ईलिश एलीश for the young generation. So there are people or celebrities that we relate to. तो बात बड़िया लगता है, हमेश्ः अच्छा लग रहा है, इसलिए हम हुआ हैं, हम इतने जादा प्रेरित होते हैं, संधीप मारवाजी से मिलके जैस्टीप मारवाजी को हमारी सप्ति बहुत दॉया है because he has discovered so many talents. My god. He is giving India huge contribution through talents of India coming out in the limelight. So thanks to Sandeep मारवाजी. We are enjoying every bit and we encourage, we felicitate, we congratulate him always. सोच हो देखो और करो और पीचे मतने तुपम्हें जिंदगी दी यह यंग इसकुड ऑऑ कमाल कर सकते हो अभी तो मैं बोल नहीं थी कि हमारे टाइम में नहीं था अभी तो आपके पास टेक्टनोलोजी है हर चीज अवेलेबल है जो चीज दो आपके पास एक फिंगर्टिप पे बले बले तो यू नेक अलोट अव दिफरेंश यू ने